सो गाइस, अगर आपका instagram delete ho gaya है तो आप अपने instagram की आईडी वापस कैसे ला सकते हो। सो गाइस, कई बार हम लोगों के फ़ोन से instagram ऐप ही डिलीट हो जाता है या फिर instagram से आईडी लॉग आउट हो जाता है। एंड जैसे हम instagram को ओपन करते हैं तो लॉगिन पे जाता है, यहाँ पे यूज़र नेम एंड पासवर्ड के लिए बोलता है। सो अगर यूज़र नेम पासवर्ड पता रहता है तो डाल के हम लॉगिन कर लेते हैं। बट दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पर यह होता है कि कई बार हम अपने instagram ID का पासवर्ड भूल जाते हैं, हमें अपना पासवर्ड नहीं पता होता है। सो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर आप अपने instagram की आईडी लॉगिन नहीं कर पाते होंगे। सो गाइज, चलिए किस तरीके से आप अपने instagram की पुरानी आईडी जो पहले बनी थी उसे दोस्तों कैसे आप लॉगिन कर सकते हो ताकि आपके instagram पर आपका जो भी डेटा था सारा सब कुछ आपको वापस मिल जाएगा। तो चलिए आपके जो instagram का आईडी बना था उस आईडी को वापस कैसे लाओगे हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। बट यार उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो अगर आपके फ़ोन से instagram delete हो गया था तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाओ एंड यहाँ पर instagram सर्च करके इसको इंस्टॉल कर लो। सो मेरे फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल है, राइट। सो गाइज, मेरे फ़ोन में ऑलरेडी instagram इंस्टॉल है तो अभी हम ओपन करते हैं। जैसे आप ओपन करेंगे तो आपके सामने लॉगिन पेज आ जाता है। यहाँ पर आप अपने instagram का यूज़र नेम एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। बट यहाँ पे आपको पासवर्ड नहीं पता है तो किस तरीके से आप अपनी आईडी वापस लाओगे मैं आपको बताता हूँ। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने instagram आईडी का पासवर्ड पता करना होगा, उसको रीसेट करके अपना एक न्यू पासवर्ड सेट करना होगा, फिर आप अपनी आईडी को यहाँ पे लॉगिन कर पाओगे। तो इसके लिए नीचे आपको फॉरगॉटन पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो लॉगिन के नीचे आपको फॉरगॉटन पासवर्ड पे टच करना होगा। जैसे आप टच करेंगे परमिशंस को इस तरीके से अलाउ करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप अपना यूज़र नेम डालेंगे, है ना, आपके instagram आईडी का जो भी यूज़र नेम है। तो यहाँ पर आपके instagram का यूज़र नेम तो पता ही होगा, बाई चांस अगर आपको नहीं पता है तो आप क्या करो कि आपके फ्रेंड्स के instagram में जाओ एंड वहाँ पर अपना नाम सर्च करो तो वहाँ पर आपका instagram आईडी आ जाएगा, वहाँ से अपना यूज़र नेम पता कर लेना। सो ये एक ट्रिक है पता करने का। सो अपना यूज़र नेम डालेंगे, अगर फिर भी पता नहीं चलता है तो आप अपना ईमेल एड्रेस या मोबाइल नंबर डाल सकते हो जिससे आपका instagram अकाउंट बना था। सो उस नंबर पर जितना भी आईडी बना होगा सारा आ जाएगा। सो यूज़र नेम वाला बेस्ट रहता है। सो यहाँ पर आप अपने instagram का यूज़र नेम डालेंगे, फिर आप कंटिन्यू करेंगे। चलिए यहाँ पे मैं अपने instagram का यूज़र नेम डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने instagram का यूज़र नेम डाला, फिर यहाँ पे मैं कंटिन्यू करता हूँ। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपके सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का आएगा। अभी आपके नंबर पर एक कोड सेंड करा जाएगा, तो व्हाट्सअप के थ्रू आप कोड मंगा सकते हो या तो ट्राई अनदर वे पे क्लिक करके यहाँ पे मैसेज वगैरह के थ्रू भी कोड मंगा सकते हो। सो व्हाट्सअप पे मंगाना चाहते हो तो कंटिन्यू करो, आपके व्हाट्सअप पर कोड आ जाएगा। और ट्राई अनदर वे पे क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर एक OTP आएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे ट्राई अनदर वे पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर भी मैं व्हाट्सअप के थ्रू कोड मंगा सकता हूँ या फिर अगर मेरा instagram कहीं लॉगिन है तो नोटिफिकेशन के थ्रू मंगा सकता हूँ। और यहाँ पे रिक्वेस्ट फ्रेंड के थ्रू भी मैं कोड मतलब इसको रीसेट कर सकता हूँ पासवर्ड को। सी मोर पे क्लिक करूँगा तो गेट कोड और लिंक वाया SMS। सो यहाँ पे मैं SMS के थ्रू कोड मंगा सकता हूँ, राइट। तो यहाँ पे अगर मैं चाहता हूँ मेरे नंबर पर SMS या कोड आए तो मैं इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर दूँगा। तो चलिए मैं व्हाट्सअप के थ्रू मंगा लूँगा, तो मैं व्हाट्सअप को सिलेक्ट करके कंटिन्यू करता हूँ। आप पहले ही व्हाट्सअप पर क्लिक कर सकते हो। अभी आपके व्हाट्सअप पर एक कोड आ जाएगा, आप देख सकते हो मेरे पास आ चुका है। फिर आप कंटिन्यू करेंगे। कोड डालने के बाद आपके सामने न्यू पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप अपने इंस्टाग्राम आईडी का एक नया पासवर्ड सेट कर लेंगे। तो चलिए मैं एक पासवर्ड डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने इंस्टाग्राम आईडी का एक पासवर्ड डाल दिया हूँ। अगर आपका इंस्टाग्राम कहीं और लॉगिन है, उसे वहाँ से लॉग आउट करना चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर सकते हो, log out of other devices, otherwise untick रखो। फिर अभी आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। जैसा आप कंटिन्यू करेंगे फिर आप लॉगिन इन्फो सेव करना चाहते हो तो यस, हाँ सेव कर लो और यहाँ पे सेव पे टच कर देना, तो आपका पासवर्ड भी सेव हो जाएगा आपके गूगल अकाउंट में। तो इस तरीके से दोस्तों आपके इंस्टाग्राम की आईडी ओपन हो जाएगी। सो आप देख सकते हो ये हमारी इंस्टाग्राम की आईडी थी जो दोस्तों डिलीट हो गया था हमारे इंस्टाग्राम से, और आप देख सकते हो मैंने लॉगिन करा हूँ एंड आपके इंस्टाग्राम का जो भी डाटा है वो सारा कुछ आपको वापस इंस्टाग्राम पर मिल जाएगा। सो गाइज इस तरीके से अगर आपके फ़ोन से instagram delete हो गया है तो आप अपने इंस्टाग्राम की आईडी को इस तरीके से वापस ला सकते हो। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।